जय हिंद, नमस्कार साथियों। साथियों, आप सभी लोगों का बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चन था कि सर RTI kaise lagaye, मेरा indian army का रिजल्ट आ चुका है। क्योंकि बहुत सारे युवाओं का एक क्वेश्चन था कि सर मेरे भारतीय सेना के एग्ज़ाम में सीईई के एग्ज़ाम में 32 प्लस क्वेश्चन सही थे, 40 प्लस क्वेश्चन सही थे, फिर भी हमारा फिजिकल की शॉर्ट लिस्ट में नाम नहीं आया। तो साथियों, सबसे पहले हम आपको RTI कैसे डाली जाती है यह हम बताएंगे, क्योंकि बहुत सारे युवा साथी हैं जो अपना नंबर जानना चाहते हैं कि मैं किस कारण बाहर हुआ हूं, क्योंकि जो उनका साथी था वो उनसे कमज़ोर था, लेकिन वह परीक्षा में शॉर्ट लिस्ट हो चुका है और जो पढ़ने में अच्छे थे वह बच्चे परीक्षा में शॉर्ट लिस्ट नहीं हुए। तो ऐसा क्या कारण रहा होगा? आपको अपना रिजल्ट जानना है कि आप अपने एग्जाम में कितने क्वेश्चन सही करके आए हैं, तो आपके पास सबसे पहला ऑप्शन है RTI. RTI कैसे लगाते हैं सबसे पहले हम यह जानेंगे। तो सबसे पहले कहाँ चलना है, अपने को चलना है गूगल पर, ठीक है, या फिर क्रोम पर। यहाँ पर आपको लिखना है RTI ऑनलाइन। हमने पहले से सर्च कर रखा है, तो यहाँ पर दिया हुआ है RTI ऑनलाइन। हाँ, मैं आप सभी को बता दूं <clears throat> कि बहुत सारे जो ऑनलाइन करता होते हैं वो आपको RTI के माध्यम से ठगी करते हैं। सबसे पहली बात, इसमें केवल और केवल दस रुपये का खर्च आता है, ठीक। आपसे दो सौ रुपये, ढाई सौ रुपये लिए जाते हैं, तो पूर्णतया गलत है। अगर आप बीपीएल सूची से आते हैं तो आपके वह भी दस रुपये नहीं लिए जाएंगे। आपका पूरा जो RTI है वो एकदम निःशुल्क फिल किया जाएगा। तो सबसे ऊपर देखो लिखा हुआ है RTI online G O V dot in. सबसे पहले हम लोग यहाँ पर क्लिक करेंगे, ठीक है। थोड़ा सा टाइम ले रहा है, लेकिन आपको पूरी प्रोसेस आज पता होने वाली है कि आपको अपनी RTI कैसे लगानी है। सबसे पहले यहाँ पर आना है होम पेज, उसके बगल में लिखा है सबमिट रिक्वेस्ट, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। फिर आपका जो अगला स्टेप है वो आपका खुल के आ जाएगा, जिसमें आपकी इक्कीस टर्म एंड कंडीशन लिखी हुई हैं या आपकी शर्तें हैं, इनको आप पढ़ के आसानी से उसके बाद यहाँ पर आप सबमिट कर सकते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद आपका RTI का पेज खुल करके आ जाएगा कि आपको RTI कैसे लगानी है। और RTI लगाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि आपको पता चल पाएगा कि आपने अपनी परीक्षा में कितने क्वेश्चन सही किए हैं और कितने क्वेश्चन गलत किए हैं। क्योंकि ऐसा नहीं है कि आप ज्वाइन indian army के लिए ही, किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए आप RTI फिल कर सकते हैं। जो RTI का मेन पेज है वो आप सभी के सामने खुलकर आ चुका है। अब इसमें बहुत सारे ऑप्शन हैं। अब जब आप इसको भरने जाते हैं, क्योंकि अपने आप बच्चे भरने में थोड़ी सी समस्याएं होती हैं बच्चों को भरने में, लेकिन आज के बाद आपको यह भी समस्या नहीं होगी जी।
तो सबसे पहले आपको सेलेक्ट मिनिस्ट्री डिपार्टमेंट, ठीक है, यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस, ठीक है। नेक्स्ट आता है सेलेक्ट पब्लिक, उसके बाद आपका यहाँ पर भी आपको सेलेक्ट करना है डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस। फिर उसके बाद आपको पर्सनल डिटेल भरनी, यहाँ पर अपनी आपको ईमेल आईडी डालनी। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि जो आपने ज्वाइन indian army की साइट पर अपनी मेल आईडी अपलोड की है वही यहाँ पर अपलोड करें, बिल्कुल भी नहीं। हाँ, यहाँ पर आपको 10 अंकों का मोबाइल नंबर डालना है। 10 अंकों का इसलिए हमने कहा क्योंकि आपकी यहाँ पर कंट्री ऑलरेडी सेलेक्ट है, ठीक है। यहाँ पर इंडिया का जो नंबर का कोड है वो ऑलरेडी सेलेक्ट है। फिर उसके बाद कंफर्म ईमेल डालना है, दोबारा से उसी ईमेल को फिल करना है, लेकिन यहाँ पर आपको अपना नाम डालना है। नाम डालने से पहले एक चीज़ ध्यान रखेंगे, जो आपके आधार कार्ड पर नाम है सेम यहाँ पर वही नाम होना चाहिए। फिर आपको अपना जेंडर सेलेक्ट करना है, आप मेल हैं या फीमेल हैं जो भी है, ठीक है, यहाँ पर आप अपना जेंडर सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक। फिर उसके बाद आता है एड्रेस। एड्रेस बहुत ही सोच समझ के डालना, क्योंकि आप अपना आधार कार्ड का भी एड्रेस डाल सकते हैं, लेकिन अगर आपको, क्योंकि जब आप ये एड्रेस डालेंगे फिर आपको जो वो क्या कहते हैं रजिस्ट्री आएगी एक, ठीक है, डाक के द्वारा, वो आपके जो यहाँ पर एड्रेस फिल करेंगे वहीं पर जाएगी। अगर आप आधार कार्ड का डालते हैं या फिर आप कहीं पर रह रहे हैं वहाँ का डालते हैं, तो जो यहाँ पर आप एड्रेस डालेंगे आपका जो भी वहाँ से दस्तावेज आएगा वो आपके यहाँ पर फिल किए हुए एड्रेस पर आप तक पहुँचेगा। फिर उसके बाद आपको अपनी कंट्री सेलेक्ट करनी है और यहाँ पर आपको अपना राज्य सेलेक्ट करना है, ठीक है। हाँ, फिर यहाँ पर स्टेटस रूरल है या अर्बन है, ठीक, ये सेलेक्ट करना है। फिर उसके बाद इसके बाद आपका एजुकेशन का आ जाएगा कि आप किस परीक्षा को क्वालिफाई कर चुके हैं, टेंथ या ट्वेल्थ, ठीक है, बिल्कुल यहाँ पर परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। फिर उसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है, ठीक है। यहाँ पर भी आप अपना दो मोबाइल नंबर पढ़ेंगे कि अगर किसी प्रकार की, क्योंकि जब डाक ले करके आती है अपनी आपके दस्तावेज को, तो कोई ज़रूरी नहीं कि आपका होम एड्रेस आसानी से मिल जाए, इसीलिए यहाँ पर दो मोबाइल नंबर पड़े होते हैं, वो आपको कॉल करके भी आपको आपका जो भी दस्तावेज होगा वो आपको थमा सकते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद सिटीजन, यहाँ पर भी आपको इंडिया सेलेक्ट करना है, ठीक है। फिर उसके बाद हम आते हैं, यहाँ पर आपको यस करना है। मेन काम आपको यहाँ पर करना है, ठीक है। आप यहाँ पर जूम करके भी देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर आप अपनी रिक्वेस्ट एप्लीकेशन डाल सकते हैं, क्या-क्या ज़रूरी चीज़ें हैं यह भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन यहीं पर आपकी सारी डिटेल्स फिल होगी। यहाँ पर लिखना क्या है आपको, सबसे पहले अपना नाम, पिताजी का नाम, फिर अपना रोल नंबर, फिर आपकी जो भी डिमांड है यहाँ पर विस्तार में आप लिख सकते हैं। आपको अपना रिजल्ट चाहिए, आपको नंबर, आपने कितने क्वेश्चन सही किए या गलत किए, जो भी समस्याएं हैं आप यहाँ पर पूरी फिल कर सकते हैं। 10 से 15 दिन के अंदर अंदर आपका यह रिस्पांस आपके होम एड्रेस पर एक दस्तावेज के माध्यम से आप तक पहुंच जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आप आ, डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर आप अपना कैप्चर कोड भरेंगे। फिर उसके बाद जब आप सबमिट करेंगे, अभी हमारा इसलिए नहीं हो रहा है क्योंकि हमने कोई भी डिटेल्स नहीं फिल की है। उसके बाद आपका आएगा पेमेंट का ऑप्शन। पेमेंट जब आप करने जाएंगे तो अगर आप बीपीएल सूची से आते हैं तो आप बीपीएल सूची पर क्लिक करेंगे तो आपका कोई भी पेमेंट नहीं लगेगा, ठीक है। एक होता है गरीबी रेखा से नीचे का जो राशन कार्ड होता है उसे बोलते हैं बीपीएल सूची। अगर आप उस कैटेगरी से आते हैं तो आपका कोई भी चार्ज नहीं पड़ने वाला है। हाँ, अगर आप उस सूची से नहीं आते हैं तो आप सेलेक्ट करेंगे, उसमें मल्टी ऑप्शन होंगे। हाँ, नेट बैंकिंग का भी होगा, क्यूआर भी होगा, आप जिस चाहे उसके थ्रू आप अपना पेमेंट कटवा सकते हैं। सबमिट कर देंगे, उसका एक फॉर्मेट मिलेगा, मतलब एक कॉपी मिलेगी कि आपने अप्लीकेशन दिया है, आपने RTI डाली है। उसको आप अपने पास सेव रखेंगे क्योंकि उसमें एक म-, अंक भी दिया होता है जिसके माध्यम से आप अपना स्टेटस भी ऑनलाइन चेक कर पाएंगे। तो साथियों, इस प्रकार आपकी इंफॉर्मेशन थी। अगर आप भी अपनी, अ, RTI के माध्यम से अपनी किसी भी जानकारी को प्राप्त करना चाहते हैं, ये मैं नहीं कह रहा हूं कि आप केवल और केवल ज्वाइन indian army की साइट को, अ, ज्वाइन indian army की इंफॉर्मेशन को प्राप्त कर पाएंगे। आप किसी भी प्रकार की इंफॉर्मेशन प्राप्त करने के लिए RTI डाल सकते हैं। लेकिन अभी आपको जितने भी युवा साथियों को लगता है कि हमारे 32 क्वेश्चन सही थे, जी हमारे 32 क्वेश्चन सही थे या फिर 35 सही थे, ठीक है, और फिर भी हम फिजिकल के लिए शॉर्टलिस्ट नहीं किए गए हैं, फिजिकल की कट ऑफ में हम नहीं आए हैं, तो हमको अपना रिजल्ट जानना है, तो बिल्कुल आप RTI के माध्यम से बहुत ही आसानी की तरीके से आप अपना रिजल्ट चेक कर पाएंगे कि आप अपने परीक्षा में कितने क्वेश्चन राइट करके आए हैं और कितने क्वेश्चन गलत करके आए हैं। ठीक है, तो आप सभी बताएंगे कि इन्फॉर्मेशन कैसी लगी। मिलते हैं कि नई इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।